नमस्कार साथियों, तो आज है 29 जुलाई 2024। बात करेंगे इस वीडियो पे पांच ऐसे इंपॉर्टेंट कंपनी की शेयर्स के बारे में जिसका आज क्वार्टर वन की रिजल्ट आउट हुआ। तो कल जैसे ही बाजार ओपन होगा शार्प नौ बज के पंद्रह मिनट पे ये पांचों इंपॉर्टेंट कंपनी की शेयर्स के ऊपर आपका कड़ी नज़र होना चाहिए। कुछ कंपनी के रिजल्ट अच्छा हुआ, कुछ कंपनी का रिजल्ट काफ़ी ख़राब हुआ। तो मतलब देखिए, नॉर्मल अगर हम लॉजिकली देखा जाए, जो कंपनी ख़राब परफॉर्म किया ऑब्वियसली गिरावट होना चाहिए, जो कंपनी अच्छा परफॉर्म किया उसमें तेज़ी होना चाहिए। बट कभी-कभी इसका उल्टा भी होता है। बहुत सारे कंपनी ख़राब परफॉर्म कर, करने के बावजूद भी हमने देखा कि तेज़ी बहुत ज़्यादा। कुछ कंपनी ऐसा भी होता है कि बहुत अच्छा रिजल्ट करने के बावजूद भी गिरावट हो जाता है। एनीवे, तो ये सारे कंपनी की शेयर्स के ऊपर इस वीडियो में चर्चा करेंगे। आइए अब एक एक करके शेयर्स यानी कंपनी का नाम और कैसा परफॉर्म किया ये सारे कंपनी क्वार्टर वन पे आपके सामने मैं प्रेजेंट करता हूँ। तो दोस्तों, सबसे पहले एक बहुत बड़े company Hindustan petroleum corporation limited यानी शॉर्ट फॉर्म HPCL। आज दोस्तों बाजार क्लोज हो जाने के बाद लगभग चार बज के पचास मिनट पे HPCL की रिजल्ट आउट हुआ। आप चाहे तो BSE या तो NSE के ऑफिशियल वेबसाइट में विजिट करके चेकआउट कर सकते हो खुद भी। यहाँ पे PDF है, मैं आपको थोड़ा सा ओपन करके दिखाता हूँ। एक्चुअली देखिए, मेरे पास पहले से डाउनलोड करके रखा है बिकॉज मैं चेक कर रहा था कंपनी की रिजल्ट। तो यहाँ पे ओपन हो गया आपकी HPCL की रिजल्ट, कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट। यहाँ पे एक और चीज़ देख लीजिए, जितने भी नंबर्स हैं सारे इन करोड़ के फिगर पे हैं। सबसे पहले ये करेंट क्वार्टर का रिजल्ट, ये हो गया आपका लास्ट क्वार्टर और ये हो गया आपका लास्ट ईयर, मतलब जून 2023 का नंबर, ठीक है। आइए एकदम शुरू से बात करेंगे कंपनी इनकम कितना जनरेट किया। तो टोटल इनकम की बात करें इस बार HPCL का हुआ है एक लाख इक्कीस हज़ार चार सौ अट्ठासी करोड़ रुपए, जो कि लास्ट क्वार्टर में यानी मार्च 2024 में था एक लाख बाईस हज़ार एक सौ रुपये। तो मतलब क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे मार्जिनल ड्रॉप हमें देखने को मिला टोटल इनकम के अंदर। At the same time year on year base पे बात करें, एक मार्जिनल ग्रोथ भी हुआ, एक लाख उन्नीस हज़ार सात सौ इकसठ करोड़ से बढ़ के एक लाख इक्कीस हज़ार चार सौ अट्ठासी करोड़ पे पहुंच चुका है। बट सबसे बड़ा गैप दोस्तों कंपनी की इस बार एक्सपेंसेस पे हो गया। एक्सपेंसेस मतलब कंपनी का खर्चा, जो कि इसके पहले अगर आप ध्यान से ऑब्जर्व करें कि O2C सेक्टर की जो कंपनीज है, जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा इस बार जो रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड का भी जिस वजह से मार्जिन काफ़ी श्रिंक किया था, काफ़ी ख़राब रिजल्ट हुआ था। इधर अगर आप देखेंगे BPCL की रिजल्ट भी, भी दोस्त सेम हमें रिएक्शन देखने को मिला था, ठीक है। तो जिस वजह से यहाँ पे आप देख सकते हो कि कंपनी की एक्सपेंसेस कॉस्ट जो खर्चा है वो काफ़ी इंक्रीज हो गया, काफ़ी बढ़ गया ग्लोबल बहुत सारे इश्यूज़ के कारण। जहाँ पे लास्ट ईयर पे देखिए कंपनी की टोटल एक्सपेंसेस कितना था एक लाख ग्यारह हज़ार पाँच सौ चौदह करोड़, इस बार लगभग लगभग दस हज़ार करोड़ दोस्तों इंक्रीज हुआ एक लाख इक्कीस हज़ार इकहत्तर करोड़ रुपए, जो कि क्वार्टरली भी आप देख सकते हो काफ़ी हद तक इंक्रीज हुआ। और जिसके चलते, क्योंकि देखिए कंपनी की इनकम जो है उसमें कोई बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे देखने को नहीं मिला, काइंड ऑफ फ्लैट आप बोल सकते हो, बट एक्सपेंसेस में इतना ज़्यादा इंक्रीज होने के कारण अल्टीमेटली जो नेट प्रॉफिट है, ठीक है, उसमें बहुत ज़्यादा डाउनफॉल देखने को मिला। कितना?
पहला आप देखिए लास्ट ईयर पे कितना था। लास्ट ईयर पे कंपनी की एक्सपेंसेस काफ़ी अंडर कंट्रोल था, जिस वजह से नेट प्रॉफिट हुआ था लगभग छः हज़ार सात सौ पैंसठ करोड़ रुपए। वहाँ से दोस्तों 90 परसेंट की क्रैश देखने को मिला आपके प्रॉफिट के अंदर। जैसे कि इस वीडियो के थंबनेल पे नीचे की तरफ टाइटल में मेंशन किया कि प्रॉफिट के अंदर 90 परसेंट क्रैश हुआ था। आप समझ सकते हो सिर्फ और सिर्फ 633 करोड़ की नेट प्रॉफिट जनरेट कर पाया, जबकि लास्ट ईयर पे इससे काफ़ी ज़्यादा था, मतलब 10 गुना से भी ज़्यादा था, है ना। इवन अगर आप देखेंगे लास्ट क्वार्टर मार्च 2024 में कंपनी की नेट प्रॉफिट आया था 2709 करोड़ रुपए, यानी एक तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे गिरा, ऊपर से ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी गिरा, ठीक है। और जिसके चलते कंपनी के जो ईपीएस है वो भी देखिए ऑलमोस्ट यहाँ पे 10 भाग की एक भाग हो चुका है, है ना। 31.80 था लास्ट ईयर पे, इस बार सीधा ऑलमोस्ट तीन के भी नीचे आ चुका है, जो कि क्वार्टरली भी गिरावट हुआ। अब देखिए एचपीसीएल की रिजल्ट तो देखिए लॉजिकली अगर देखा जाए खराब हुआ, नो डाउट खराब हुआ। अब देखना ये होगा कि ब्रोकरेज इसके ऊपर कैसा रिएक्शन देता है, उसके ऊपर भी बहुत कुछ डिपेंड करता है, ठीक है। नेक्स्ट डे सुबह देखना चाहिए कि ब्रोकरेज द्वारा क्या रिएक्शन आता है। तो फिलहाल मैं आपको परसेंटेज दिखा देता हूँ। ये देखिए 90 परसेंट की आ, हमें ड्रॉप देखने को मिला, उसके साथ साथ रेवेन्यू के अंदर भी कोई बहुत ज़्यादा हमें जंप देखने को नहीं मिला। तो हो सकता है कि कल एचपीसीएल की शेयर में एक अच्छा खासा करेक्शन आपको दिखाई दे, ठीक है। ओके, नेक्स्ट बात करेंगे Adani group of share ACC limited, एक सीमेंट सेक्टर की कंपनी। आज दोस्तों बाजार क्लोज हो जाने के बाद एसीसी का भी रिजल्ट आउट हुआ। कितने बजे पर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, लगभग वही पाँच बजे के आसपास आउट हुआ था। यहाँ पे लगभग साढ़े पाँच बजे पे जो कि पब्लिश किया, ठीक है। तो पहले पहले आप देख लीजिए कंपनी की परफॉर्मेंस थोड़ा सा हाईलाइट, जैसे कि कंसोलिडेट कॉन्स पैट मतलब कंसोलिडेट पैट जो है मतलब प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, जिसे हम बोलते हैं net profit, fall 23 percent year on year rupees 361 crore, revenue down marginally. एक कंपनी की पैट जो है मतलब नेट प्रॉफिट है उसमें भी गिरावट हुआ, कितने हुआ है टोटल 361 करोड़, ठीक है, जो कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे लगभग 22.5 परसेंट की ड्रॉप हुआ। और रेवेन्यू की बात करें मतलब कंपनी की टोटल इनकम जो है लगभग ईयर ऑन ईयर बेसिस पे एक परसेंट की गिरावट हमें देखने को मिला, जो कि टोटल रेवेन्यू कंपनी जनरेट किया 5155 करोड़ रुपए के आसपास। तो आप समझ सकते हो कि ये कंपनी का भी रिजल्ट दोस्तों काफ़ी ख़राब हुआ। तो पॉसिबिलिटी है कल यानी तीस तारीख को एसीसी लिमिटेड की शेयर में भी एक अच्छा खासा करेक्शन होने का, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट दोस्तों हम बात करेंगे एक और Adani group of company Adani total gas limited, जो कि बहुत ही हाईली वैल्यूड कंपनी है। और ये एकमात्र शेयर मैं बोलूँगा, एक या दो है अदानी ट्रांसमिशन के साथ, आई थिंक जो हिंडनबर्ग के साथ जो कंट्रोवर्सी हुआ था उसके बाद कोई खास हमें रिकवरी देखने को नहीं मिला। आइए अब बात करेंगे अदानी टोटल गैस लिमिटेड की कैसा परफॉर्म रहा क्वार्टर वन पे। तो दोस्तों यहाँ पे आपके सामने मैं बहुत सारे क्वार्टरली रिजल्ट ओपन किया, बेसिकली हम ईयर ऑन ईयर साथ में क्वार्टर ऑन क्वार्टर को ही कंपेयर करेंगे। जून 2023 की बात करें लास्ट ईयर पे कंपनी की टोटल इनकम का नंबर था लगभग एक हज़ार छप्पन करोड़ रुपए। अच्छा इस बार सीधा थोड़ा सा इंक्रीज होकर एक हज़ार एक सौ पैंतालीस करोड़ पे पहुंच चुका है। At the same time quarter on quarter base पे मार्जिनल ड्रॉप भी हुआ, ज़्यादा नहीं, एक हज़ार एक सौ सड़सठ करोड़ से गिर के एक हज़ार एक सौ पैंतालीस करोड़ पे पहुंच चुका है। मार्जिन दोस्तों इस बार कंपनी का बहुत अच्छा इंक्रीज किया, 23% मार्जिन था, इंक्रीज करके 26%, और इवन क्वार्टरली भी थोड़ा सा हमें इंक्रीज देखने को मिला।
और जिसके चलते कंपनी की जो अल्टीमेटली टोटल नेट प्रॉफिट है उसमें एक बहुत अच्छा ग्रोथ देखने को मिला। डेढ़ सौ करोड़ से सीधा बढ़ के एक सौ बहत्तर करोड़ हुआ और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी एक सौ अड़सठ करोड़ से बढ़ के एक सौ बहत्तर करोड़ हुआ। मतलब अदानी टोटल गैस लिमिटेड की दोस्तों इस बार परफॉर्मेंस जो है काफ़ी इंप्रेसिव रहा। मतलब बहुत सेगमेंट पे, चाहे हम इनकम की बात करें, चाहे हम मार्जिन की बात करें, चाहे हम बात करें नेट प्रॉफिट की, तो पॉसिबिलिटी है कि कल 30 तारीख को शेयर में एक अच्छा जंप होने का। और शेयर इसके पहले भी हमने देखा था जब जब ऊपर की तरफ मूव करें हज़ार के आसपास शेयर बार बार रिजेक्ट हो रहा है। एक बार I think कि हज़ार का लेवल ब्रेक कर लिया तो शेयर में काफ़ी हद तक तेज़ी आपको दिखाई दे सकते हैं। जो बात मैं आपको बोल रहा था ना कि हिंडनबर्ग रिसर्च और अदानी के बीच में जो कॉन्ट्रोवर्सी शुरू हुआ था तब से लेकर अभी तक आप देख सकते हो शेयर में जितना गिरावट हुआ था, मतलब आप समझ सकते हो कि चार हज़ार में चलने वाला शेयर चार हज़ार पे हाई टच किया था जनवरी 2023 में, लास्ट ईयर, डेढ़ साल पहले। और आज के रेट में शेयर कहाँ से कहाँ पहुँच गया, तो मतलब इसमें कोई बहुत बड़ा रिकवरी देखने को नहीं मिला। बाकी देखिए पावर ग्रीन ये तो काफ़ी हद तक रिकवर कर चुका है, इंटरप्राइज की बात करें, है ना। ओके नेक्स्ट दोस्तों हम बात करेंगे डेटा पैटर्न्स। अच्छा डिफेंस सेक्टर की कंपनी में बोलने से याद हुआ, आज एक्चुअली बेल का भी रिजल्ट आउट हो चुका है जो कि हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। और आप सभी को दोस्तों एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिए और नेक्स्ट वीडियो देखना मत भूलना। इस वीडियो में कवर इसीलिए नहीं करेंगे because video काफ़ी लेंथी हो जाएगा और वेल एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपनी, थोड़ा टाइम लगेगा, मतलब आराम से बैठ के उसके ऊपर रिव्यू करेंगे, ठीक है। तो next video very important. Okay data patterns, ये भी देखिए एक डिफेंस सेक्टर की कंपनी, आज डेटा पैटर्न्स का रिजल्ट आउट हुआ। लास्ट एक साल या जब से लिस्ट हुआ तब से लेकर अभी तक बहुत अच्छे रिटर्न दिया। रिजल्ट दोस्तों डेटा पैटर्न्स का आउट हुआ है लगभग पाँच बज के दो मिनट। बीएसई की ऑफिशियल वेबसाइट में मैं आपको थोड़ा पढ़ के सुनाता हूँ, यहाँ पे ओपन करके मेरे पास पहले से ही डाउनलोड करके रखा है, ठीक है। ओपन हो जा, ओपन हो जा, हाँ हो गया। तो दोस्तों यहाँ पे जो मतलब जितने भी फिगर्स हैं सारे इन करोड़ के फिगर पे हैं। पहले आप देख लीजिए कंपनी की टोटल इनकम, टोटल इनकम इस क्वार्टर जून 2024 में हुआ है 116। आप देखिए बहुत छोटे लेवल की कंपनी, मतलब बहुत बड़े कंपनी नहीं है जिस वजह से आप बहुत ज़्यादा उम्मीद भी नहीं कर सकते, ठीक है। अरे किधर गया, एक मिनट, हाँ ये है देखिए कंपनी की इस क्वार्टर में टोटल इनकम हुआ 116 करोड़ रुपए। लास्ट क्वार्टर में यही नंबर था एक सौ चौरानवे करोड़ रुपए। लास्ट ईयर पे ये नंबर था 101 करोड़ रुपए, यानी ईयर ऑन ईयर बेस पे नियर अबाउट 15% की ग्रोथ रखा company, but quarter on quarter base पे काफ़ी ज़्यादा गिरावट हमें देखने को मिला, ठीक है। एक्सपेंसेस यानी खर्चे की बात करें, कंपनी की खर्चा भी थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि लास्ट ईयर पे था 66.42 करोड़, इस बार इंक्रीज होकर 72.94 करोड़। लास्ट क्वार्टर में ऑब्वियसली इनकम ज़्यादा था तो खर्चा भी ज़्यादा होना था, 99.25 करोड़ रुपीज़ के आसपास। और नेट प्रॉफिट की बात करें यानी प्रॉफिट फॉर द पीरियड जो भी है, यहाँ पे कंपनी की इस बार नेट प्रॉफिट जनरेट किया 32.79 करोड़ रुपीस, जो कि लास्ट क्वार्टर में यही फिगर था 71.10 करोड़ रुपीस। लास्ट ईयर पे यानी जून 2023 में यही फिगर था लगभग 25.83 करोड़ रुपीस, यानी जहां पे एक तरफ ईयर ऑन ईयर बेस पे एक अच्छा खासा जंप देखने को मिला, At the same time 50 percent से ज़्यादा ड्रॉप हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी देखने को मिला। तो काफ़ी हद तक मिक्स टाइप की रिजल्ट दोस्तों हमें डेटा पैटर्न्स द्वारा इस बार देखने को मिला है क्वार्टर वन पे, ठीक है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि डेटा पैटर्न्स की जिस टाइप की रिजल्ट हुआ इसको ऊपर बेस करके कैसा रिएक्शन मिल सकता है शेयर में, जो भी होगा कमेंट करके बताइए। ओके, लास्ट एंड आखिरी दोस्तों अदानी ग्रुप ऑफ शेयर, एक और अदानी विल्मर लिमिटेड। आज एक्चुअली अदानी की बहुत सारे शेयर की रिजल्ट आउट हुआ, जैसे कि एनडीटीवी का भी आउट हुआ है, मैं उसको कवर नहीं किया इस वीडियो में। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जून 2023 में लास्ट ईयर से शुरू करेंगे और कंपनी की टोटल इनकम था लगभग बारह हज़ार तीन सौ उनासी करोड़ रुपए, इस बार इंक्रीज हुआ, बहुत अच्छी बात है, तेरह हज़ार सात सौ पचास crore, even quarter on quarter basis भी इंक्रीज हुआ। मार्जिन दोस्तों इस बार एक्स फैक्टर बन गया। लिटरली बोला कि इस बात में आपको इसके पहले भी बार बार कहा था कि अदानी विल्मर इतने बड़े कंपनी है, बड़े ग्रुप की हिस्सा है, भाई साहब इतने छोड़ इतने कम मार्जिन पे कैसे काम कर सकते हैं, इसमें मार्जिन तो बढ़ाना पड़ेगा। एक परसेंट से सीधा चार गुना हो गया, मतलब फोर परसेंट पे हो चुका है इंक्रीज होके, तीन परसेंट पे क्वार्टरली इंक्रीज होकर फोर परसेंट हुआ, जिसके चलते सिर्फ और सिर्फ जहां पे कंपनी को लॉस हुआ था लास्ट ईयर पे अड़तीस करोड़ रुपए का, सीधा सीधा लॉस से 324 करोड़ की ना केवल प्रॉफिट बल्कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे उल्टा दुगना हो चुका है। इवन अगर आप देखेंगे लास्ट कुछ क्वार्टरली रिजल्ट तो आप देख सकते हो सबसे ज़्यादा प्रॉफिट दोस्तों इसी क्वार्टर में कंपनी पहली बार जनरेट किया 324 करोड़ के आसपास। तो मेरा अनुमान अगर सही निकला कल दोस्तों अदानी विल्मर लिमिटेड की शेयर्स में एक अच्छा खासा तेजी दिखाई दे सकता है, जैसे कि आज भी हमें देखने को मिला था, यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। तो कल भी दोस्तों इसमें लगातार तेजी आपको दिखाई दे सकता है। बाकी दोस्तों अगर आपका कोई डाउट्स है इससे रिलेटेड कमेंट करके बताइए। फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।